तो दोस्तों आप लोगों ने कुछ इस प्रकार की फ़ोटो वायरल होते हुए देखा होगा। तो आपने तो इस प्रकार की फ़ोटो कैसे बनाया जाता है, तो उसी के साथ आप इसी फ़ोटो में आप जो है अपनी फ़ोटो मतलब अपना फेस जो है यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैंने आप ये देख सकते हैं ये जो फ़ोटो है इस पर मैं जो है कोहली जी का फ़ोटो यहाँ पे ऐड किया हूँ। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हैं। तो मैंने ये जो विराट कोहली के फेस कैसे लगाया है, तो आप भी अपने इसी फ़ोटो में अपनी फ़ोटो मतलब अपनी जो फेस है यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा कि आप इन सभी फ़ोटो पे अपना फेस कैसे लगाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले हम इस प्रकार की फ़ोटो बनाने के लिए आपको क्रोम वाले ऑप्शन पे आइएगा, तो आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है बिंग ai जनरेट। तो मैं सबसे पहले इस पर क्लिक करता हूँ। तो आप फर्स्ट वाली वेबसाइट पे क्लिक करिएगा। तो क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। जो ही क्लिक करेंगे तो आपको सबसे पहले अगर आप पहली बार इसको ओपन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक कर कर एक यहाँ पे अकाउंट बना लेना है। तो मैंने पहले से ही बना लिया है। तो अब हम यहाँ पे इस वाले टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे कुछ हम यहाँ पे लिखेंगे। तो मैंने पहले से यहाँ पे लिखा है, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये आपको कहाँ मिलेगा, तो वीडियो में बने रहिएगा तभी आपको सब समझ में आएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या चेंजिंग करना है, तो आपको ये जो ये जो अहमद लिखा हुआ दिख रहा है इस पर आपको यहाँ पे कट कर कर कट करने के बाद आपका जो नाम है आप यहाँ पे लिख लीजिएगा। तो चलिए मैं अपना नाम लिख लेता हूँ, Abhishek. अगर आपको यहाँ पे पाकिस्तान लिखा हुआ, अब, अब जिस या जहाँ से है आपको यहाँ पे इंडियन लिख देना है। तो मैं यहाँ पे जो है इंडियन लिख देता हूँ, मतलब इंडिया लिख देता हूँ। फिर आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली ये जो मैं लिखा हूँ टोटल, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपको टोटल यही लिखना है और आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। फिर मैं यहाँ पे क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अगर आप चाहिए तो ये जो ये जो पूरा मैं लिखा हूँ ये आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से सेम वहाँ पे लिख कर यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। तो आपको नीचे थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो अब आप देख सकते हैं ये जो फोटो पूरा बन के तैयार हो चुका है। अगर आपको जो पसंद है उस पर क्लिक करिएगा। तो क्लिक करने के बाद सबसे पहले थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर कर इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। अब ये जो फोटो बन चुका है, अब इस पर जो है हम अपनी फेस यहाँ पे ऐड करेंगे। तो उसको कैसे ऐड करना है, तो ऊपर वाले ऑप्शन पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। तो आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है रीमेकर। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले सर्च कर लेता हूँ remaker ai. तो remaker ai सर्च करने के बाद फर्स्ट वाली वेबसाइट पे क्लिक करिएगा। तो फर्स्ट वाली वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद अगर आप भी इसको पहली बार ओपन कर रहे हैं तो फर्स्ट पे ये जो फेस स्वैप नाउ पे क्लिक करिएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अकाउंट बना लेना है। तो मैंने पहले से ही बना लिया, तो आप यहाँ से क्लिक कर कर यहाँ से क्लिक करने के बाद एक अकाउंट बना लीजिएगा। तो अब यहाँ पे जो है सबसे पहले जो पहली फ़ोटो है उसको यहाँ पे ऐड करेंगे अपलोड इमेज वाले ऑप्शन पे, इस पर क्लिक करिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे इस पर यहाँ पे क्लिक कर कर यहाँ से डन कर देता हूँ। अब आपका जो है अपनी फेस वाली जो फ़ोटो है आपको इस वाले बॉक्स में ऐड करना है। तो चलिए उसको मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। ऐड करने के बाद तो चलिए मैं विराट कोहली का ही फोटो यहाँ पे ऐड करने के बाद डन कर देता हूँ। फिर यहाँ पे नीचे लिखा है स्वैप वन क्रिएट, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक कर दीजिए। अगर आपने ये वाली वीडियो नहीं देखा है तो अभी जाकर देखिए, बहुत ही आसान तरीके से बताया हूँ। फिर आप, आप देख सकते हैं विराट कोहली का ये जो फेस है यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो इसी तरह आप देख सकते हैं पहले किस प्रकार का था, अब मैं यहाँ पे देख सकते हैं विराट कोहली का टोटली फेस यहाँ पे ऐड हो चुका है। फिर इसको कैसे गैलरी में सेव करना है, इसको डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा तो ये आपके गैलरी से हो जाएगा। तो इसी तरह आप विराट कोहली की जगह अपना फेस यहाँ पे ऐड करिए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसी तरह वीडियो अगर आप सीखना चाहते हैं तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और वो जो टेक्स्ट आपको कहाँ मिलेगा तो मैंने जो टोटली अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाकर कॉपी कर कर या स्क्रीनशॉट टोटली वहाँ लिख लिख कर वहाँ पेस्ट कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।